हालो फ्रेंट्स आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल में स्वागत हैं आज हम लोग पढ़ेंगे भारत और बिस्व के भुगोल के बारे में कल पहला पार्ट पढ़ेते आज इसका दूसरा भाग पढ़ेंगे तो चलिए देखते हैं पहला क्यूशन है कि मकराना सं नंग मरमर की खाने हैं इया रजस्थान में इस्थी थे अगला क्यूशन है कि अंतराश्जत दिनांग्रेखा गुजरती है बेरिंग स्ट्रेट से अगला क्यूशन है कि भारत में सबसे पहला तेल-कूप था तो वह डिग वो इप आए था क्वार्टेज बनता है तो सिलिकन आक्साइड से क्वार्टेज बनता है अगला क्यूशन है कि व्यापारिक पवने चलती है उपोस्ण दाफ से चलती है अगला क्यूशन है कि भारी जल तयार किया जाता है तो यह ट्रॉम्बे में तयार किया जाता है अगला क्यूशन है कि सब प्रसांद महासागर का प्रवेश द्वार किसे कहा जाता है तो पनामा नगर को प्रसांद महासादर का प्रेश द्वा कहा जाता है अगला किश्चन है कि बीसु का सबसे ब्यस्थ हवाई एड़ा कौन सा है तो कैनेडी है अगला किश्चन है कि भारत में परमाण सक्ती का बाड़ा किंद्र कौन सा है तो तारापूर है अगला क्यूशन है कि चूना पत्थर, डोलमाईट, बलुवा, पत्थर आधी किसके उधारन है या अवसाधी चटान के उधारन है अगला क्यूशन है कि बीसु की सबसे लंबी परोत माला है तो या एंडीज परोत माला है अगला क्यूशन है कि English Channel अलग करता है तो France को United Kingdom से अलग करता है अगला क्यूशन है कि महासागरी जल का तापमान कितना होता है तो 5 Celsius से लेकर 30 Celsius तक होता है अगला क्यूशन है कि सबसे बड़ी प्रवाल भित्ती है तो Great Barrier Reef है अगला क्यूशन है कि Atlantic महासागर में उठने वाले चक्रवाती तुफान है तो हारीकेंस चक्रवाती तुफान है अगला क्यूशन है कि Red Indian प्रमुक जाती है तो उतरी अमेरिका की यह प्रमुक जाती है अगला क्यूशन है कि नील नदी का उद्गा मस्थल है तो यह विक्टोरिया जील में है अगला है आठकामा मरुस्ताल इस्तित है तो चीली दच्छिल अमेरिका में इस्तित है अगला क्यूशन है कि पिर्थवी अपने आज पर घूमती है फाशिम से पूर की तरफ घूमती है अगला क्यूशन है कि अंटार्टिका महादीप इस्थित है या दच्छनी धुरू पर इस्थित है अगला क्युशन है कि बिशु का सबसे गारा और बाड़ा महासागर है तो यह प्रसांद महासागर है अगला क्युशन है कि अंध महासागर कहते हैं तो अटलांटिक महासागर को अंध महासागर कहते हैं अगला खुशन है टिटी काका जील इस्तीध है तो या दच्छिन अमेरिक्या में इस्तीध है अगला खुशन है कि भारत एवं विश्व का नियूमतम वर्सावाला छेत्र है तो लेह जम्मू कस्मीर है अगला किशन है कि काली मिट्टी का निर्माड हुआ है तो बेसाल चट्टानों में निर्माड हुआ है अगला किशन है कि देश का सबसे बड़ा बंदरगा है तो मुंबई नावा सेवा में बंदरगा है अगला क्यूशन है कि एसिया में छेतरपल की दृष्टी से सबसे छोटा देश है तो यह माल दीव है अगला क्यूशन है कि ब्राजील के कहवा बाग कालाता है तो फरजेंडा कालाता है अगला क्यूशन है कि पिर्थवी को बाटा गया है 24 समय कटी बंदों में बाटा गया है अगला क्यूशन है ग्रीन वीच इस्तिध है UK में अगला क्यूशन है कि आच्छान से रिखाओं की कुल संख्या कितनी है तिया 180 है अगला क्यूशन है देशांते रिखाओं कि कुल संख्या कितनी है तिया 360 है अगला क्यूशन है कि एंडिज परवत उदारण है तो वलित परवत का उदारण है अगला क्यूशन है कि इस्ट्राम बोली जो अला मुखी इस्थित है तो लिपारी दीप में इस्थित है अगला क्यूशन है कि ओजोन परत अव इस्थित है तो समताप मंडल में इस्थित है अगला क्यूशन है कि रासायन मंडल का लाता है तो मध्य मंडल का लाता है अगला क्यूशन है कि हवाई जहाज उड़ते हैं तो यह समताप मंडल में उड़ते हैं अगला क्यूशन है कि भारत का सबसे बड़ा दीफ है तो मध्य मंडल अरे मध्य अंडमान है अगला क्यूशन है कि वल्गा नदी गिरती है कैस्पियन सागर में वल्गा नदी गिरती है अगला क्यूशन है कि विशु की सरवादिक विश्वास घाती नदी कहा जाता है तो हुआंगो नदी को कहा जाता है अगला क्यूशन है कि समानत्य डेल्टा की अक्रिती होती है तो यह त्रिभुजाका होती है अगला क्यूशन है सर क्रीक रेखा इस्तित है तकछ के रण में इस्तित है अगला क्यूशन है कि आरावली परवत की उंची चोटी है तो गुरु सिखार है अगला क्यूशन है इलाइची की पहाड़ी इस्थी थे तो केरल में इलाइची की पहाड़ी इस्थी थे अगला क्रिशन है कि नर्मदा नदी का उदगम होता है और मर कंटक से उदगम होता है अगला क्रिशन है कि भारत का सबसे बड़ा ज्वार नदमुक इस्थित है तो हुगली नदी के मुहाने पर इस्थित है अगला क्यूशन है कि भारत की सबसे बड़ी लेगून जील है तो वह चिलका जील है अगला क्यूशन है कि भारत का सबसे गहरा बंदरगा है तो विसाका पटन बंदरगा है अगला क्यूशन है कि सबसे पहले मांसून पहुंचती है तो केरल में पहुंचती है सबसे अधिक पानी सोखने वाले मिट्टी है तो दोमट मिट्टी है अगला क्यूशन है कि भारत में काले मिट्टी का सरवादिक छेतर है तो यह महरास्टा में है अगला क्यूशन है कि बिस में सरवादिक हिरन पाया जाता है तो भारत में पाया जाता है अगला क्यूशन है कि भारत का सबसे महंगा सहर है मुंबई है अगला किशन है पोंग बाद इस्तित है तो ब्यास नदी हिमानचर प्रदेश में इस्तित है अगला किशन है कि थीन बाद इस्तित है तो रावी नदी पंजाब में इस्तित है अगला किशन है मका देखा को दो पराबर काड़ती है लिम पोपो नदी दो पराबर भागों में काड़ती है अगला किशन है कि भारत वर्स की जलचेत्र सीमा है तो बारा नाटिकल मील है अगला किशन है हिमांचल परवत श्रेणी की सरवाधिक उचाई पर इस्तित दर्रा है तो कारा कोरम 18,291 फीट पर इस्तित है अगला है देशांतर में अंतर होता है चार मिनट का अगला किशन है कि भारत की सबसे लंबी अस्तिली सीमा है तो बंगला देश के साथ लगती है जो की 4,096 किलो मिटर है अगला किशन है कि पूर्व का वोश्टन कहलाता है अहमदाबाद कहलाता है अगला किशन है कि और रांचर प्रदेश पहले जाना जाता था तो नेफा के रूप में जाना जाता था अगला किशन है कि समुद्री उत्पादों का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है तो वह केरल है अगला किशन है कि जलोड मिट्टी में अधिक्ता होती है तो कार्वनिक पदार्थों की अधिक्ता होती है अगला किशन है कि लाल मिर्च के उत्पादन में अगरणी राज कौन सा है तो आंध प्रदेश है ये भारत और बिसु के भुगोल से भागदो का क्यूशन था कम्प्लीट हुआ अगर वीडियो अच्छा लगे तो लाइक, सेयर और सब्सक्राइब जरूर करें थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो